हाय दोस्तों, और आज हम कोयला के जो चूल्ही चोली है उसमें करेला, आलू और फिश कैसे जो उसके आँच में पोड़ कर खाते हैं वो देखेंगे। तो आइए देखते हैं। ये माटी और ईटा में बना हुआ एक चोला है। नीचे देखिए, नीचे कैसे देखिए, नीचे जो उसका अंगार का जो धुआँ गुंड है वो झड़कर नीचे गिर जाता है और उसमें ऊपर रहता है अंगार, जो कोयला वो कहते हैं। आलू को हमने इस तरह से एक जाली तैयार किया है, लोहे का जाली। और जो फिश है, फिश को हमने तार में उसके सर से पाँव तक घुसा दिया है। आलू को हमने दो हिस्से में भाग कर दिया है और आँच में सेक दिया है। इससे दोस्तों कोई भी ऑयली का भाग नहीं रहेगा, जिससे हमारे शरीर में का कोई नुकसान नहीं रहेगा। खाने में फैट नहीं रहेगा तो बीमारी भी दूर भगेंगे। ये प्योर चीज़ है दोस्तों, देखिए ना इसमें फैट है, ना इसमें तेल मसाला है, ना कुछ है। ये रॉ मटेरियल है दोस्तों। सीधे सीधे हम अंगार से आलू, करेला और फिश को पोड़ कर सेक कर खाएंगे। देखिए अंगार में किस तरह से उसके आंच से किस तरह से ये सेक जा रहा है। फिश भी किस तरह से येलो येलो हो गए हैं। ये जो चोला है ये हमने बहुत कष्ट से तैयार किया है दोस्तों। माटी और ईटा से बनाकर बीच में हम रड देकर बनाया है, जिससे पाँव जो होते हैं वो झड़ जाएंगे नीचे, अंगार ऊपर ही रहेंगे। बार बार हमें जो सब्जी को उलट पलट कर रखना चाहिए, नहीं तो वो काला पड़ जाएगा। देखिए हम एक लकड़ी में एक चम्मच को बांध करके कैसे उलट पलट कर रहे हैं, नहीं तो हाथ जल जाएगा। ताप उसका बहुत ज़्यादा है दोस्तों, गैस से भी बहुत ज़्यादा ताप है इसमें।
सोचिएगा मत कि ये इसका ताप जो थोड़ा कम हैगा, नहीं दोस्तों, इसका ताप बहुत ज़्यादा है, इसलिए बहुत जल्दी जल्दी। नीचे भी हम भिंडी को रखे हैं, भिंडी देखिए देखिए नीचे भिंडी भिंडी हम रखे हैं। भिंडी भी किस तरह से देखिए हो चुका है, पक चुका है। इस तरह से पक कर खाने से कोई भी बीमारी हमें नहीं होगा, ना तेल है, ना मसाला है, ना कुछ है। देखिए अंगार कैसे लाल लाल दिख रहा है दोस्तों। फिश अब तैयार है, पूरी तरह से पक चुका है पूरी तरह से फिश। अब हमें आलू और करेला को और ज़्यादा पकेंगे, वो मोटे मोटे हो है ना, तो इसलिए ज़्यादा पकाना पड़ेगा उनको। तो आज का वीडियो दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Bye bye.